हमारी कई कई पीडियों ने दियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर वेक्त करूँगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाए प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाउं गाउं में एक सार्थ किर्टन संकिर्टन हो रहे है आज मंदिरों में उत्सम हो रहे हैं स्वच्छता भ्यान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रजवलित करने की तैयारी है कल मैस्री राम के आशिरवाद से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदु अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम में प्रयास था वहाँ पर मैंने पुष्प बंदना की वहाँ मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्थान के दोरान मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पड़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो आंद्र प्रदेश में लेपाक्षी हो स्री रंगम में रंगनाथ स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में स्री रामनाथ स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष्कोडी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पमित्र भाव के साथ मुझे सागर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सागर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का बही उत्सवभाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारती आत्मा के कण कण से जुड़े हुए है राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को छुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुष्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वास्यों मुझे देश के कौने कौने में अलग-अलग भाशों में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामाया अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभासित करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंते यश्मिन हिती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है